हेलो स्टूडेंट्स, हमने B S C B A का मैथ्स सेमेस्टर सेकेंड का ऑर्डिनरी differential equation start करा था, जिसकी हमने 1.2 तक कंप्लीट कर ली थी। तो मैं एक बार आपको रिव्यू दे देती हूँ, दोबारा से इसका रिवाइज़ करवा देती हूँ कि क्या क्या सीखा। सबसे पहले हमने ये सीखा कि differential equation, types of differential equation, exact differential equation and अगर कोई इक्वेशन एग्जैक्ट नहीं है तो हम उसको कैसे एग्जैक्ट बना सकते हैं। ठीक है जी। अब जैसे हमने 1.1 में तो सिर्फ इतना बताया था कि एग्जैक्ट है then it's find solution, तब हमने उसका सॉल्यूशन फाइंड आउट करा था। सबसे पहले हमने क्या करते हैं, सबसे पहले हम गिवन इक्वेशन को कन्वर्ट करते थे एम डी एक्स प्लस में N D Y equal to zero की फॉर्म में। ठीक है जी। फिर एग्जैक्टनेस चेक करने के लिए आपने करना होता था कि curly M by curly Y equal आ गया curly N by curly X के, then given equation is exact, otherwise not. उसके बाद आपने फाइंड आउट करा था इसका सॉल्यूशन। आपने 1.1 में पूरा यही काम करा था। 1.2 में हमने एक नई डेफिनेशन स्टडी करी, इंटीग्रेटिंग फैक्टर। भाई अगर मान लो कोई इक्वेशन एग्जैक्ट नहीं है तो हम क्या करेंगे, हम उसको एग्जैक्ट बनाने की कोशिश करेंगे और ऐसा फंक्शन x और y का एक ऐसा फंक्शन कि हम उस इक्वेशन को जो एग्जैक्ट नहीं है उससे मल्टीप्लाई करें और बाद में वो एग्जैक्ट बन जाए, उस फंक्शन को क्या बोलते हो, इंटीग्रेटिंग फैक्टर। और किसी एक इक्वेशन के लिए वो इंटीग्रेटिंग फैक्टर इनफाइनाइट हो सकते हैं। ठीक है जी, आपने ये स्टडी करा था। उसके बाद हमने जो 1.2 थी उसमें हमने डायरेक्ट हमें दे रखा था कि प्रूव करना है इसका इंटीग्रेटिंग फैक्टर ये है, मतलब हमारे पास गिवन इक्वेशन एग्जैक्ट नहीं थी, लेकिन जब हमने गिवन इंटीग्रेटिंग फैक्टर से उसको मल्टीप्लाई करा then equation becomes exact बन गई थी। तो थर्ड एक्सरसाइज में अब हम क्या स्टडी करेंगे, काम वही करना है, पहले 1.1 वाला काम करेंगे, देखेंगे एग्जैक्ट है या नहीं, अगर नहीं है अब उसका इंटीग्रेटिंग फैक्टर फाइंड आउट करेंगे। लेकिन अब रूल्स हैं, अब हर एक एक्सरसाइज में एक नया रूल है इंटीग्रेटिंग फैक्टर को फाइंड आउट करने का। देखो तो मैंने ये शॉर्ट नोट्स बना रखे हैं ताकि आपको आसानी से समझ आ जाए चीज़ें कि रूल फर्स्ट, अगर m और n are homogeneous function है x और y में and equation is not exact. देखो इंटीग्रेटिंग फैक्टर तो कभी निकालोगे <clears throat> जब कोई इक्वेशन एग्जैक्ट नहीं होगी, अगर वो एग्जैक्ट है तो हमें इंटीग्रेटिंग फैक्टर की जरूरत ही नहीं है। वो कहता है पहला रूल क्या है जो 1.3 में यूज होगा, तो हम सिर्फ आज इसका फर्स्ट रूल करेंगे।
कि पहला रूल क्या है कि अगर गिवन इक्वेशन एग्जैक्ट नहीं है, लेकिन गिवन इक्वेशन कैसी है, होमोजीनियस फंक्शन है, एक्स और वाई में, एम में भी और एन में भी कैसे हैं, होमोजीनियस फंक्शन है एक्स एंड वाई में, then equation m d x plus n d y equal to zero exact नहीं है, सॉरी, देन हम इसको इंटीग्रेटिंग फैक्टर इसका ये होगा। अब मैं आपको समझाती हूँ होमोजीनियस फंक्शन क्या होता है। देखो, means the power of variable in each term of the expression is same. Homogeneous function क्या होता है? एक ऐसा फंक्शन कि जिसमें वेरिएबल की पावर हर एक टर्म में कितनी होनी चाहिए, एक्सप्रेशन में सेम होनी चाहिए। देखो जैसे x square minus y square, इसमें भी दो पावर, इसमें भी दो power, it is a homogeneous function. इसमें दो पावर, इसमें दो पावर, इसमें भी तो दो है। देखो एक्स की भी एक, वाई की भी एक, कितनी हो गई दो। तो ये कैसा फंक्शन है, होमोजीनियस। बस आपको पता होना चाहिए। अब देखो आपने क्या करना है, हम कहाँ से स्टार्ट करते हैं, हमेशा स्टार्टिंग से। अगर आपको फर्स्ट चैप्टर का क्वेश्चन मिलेगा, बिल्कुल मिलेगा, क्योंकि फर्स्ट सेकंड आपका एक चैप्टर है, एक सेक्शन है, तो फर्स्ट चैप्टर में से कई बार दोनों क्वेश्चन आ जाते हैं, कई बार हाफ आता है, ठीक है। तो वो आपको हम मैं साथ साथ डिस्कस करेंगे कि कैसे कैसे आपको क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं। तो मेन काम जो है, हमने जो 1.3 रूल पढ़ना है, वन, सॉरी, 1.3 एक्सरसाइज करनी है, उसका सिर्फ हम फर्स्ट रूल पढ़ेंगे आज। ये बाकी 1.4, 1.5 से रिलेटेड है। सिर्फ अब आपने ये देखना है कि गिवन इक्वेशन एग्जैक्ट ना हो। आपके माइंड में आना चाहिए पहला रूल, क्या चेक करें कि गिवन इक्वेशन जो है वो होमोजीनियस है एक्स और वाई वेरिएबल में, चेक करें। चलो फिर अगर है तो उसका इंटीग्रेटिंग फैक्टर क्या मान लेना है, वन बाई एम एक्स प्लस में एन वाई। चलो मैं अभी आपको इस क्वेश्चन को करके दिखाती हूँ। हम, अ, इ-, अ, इस एक्सरसाइज का 1.3 के देखते हैं कितने एग्जाम्पल हैं। तो फिर मैं साथ साथ आपको बाकी एक्सरसाइज से इसको कंपेयर भी करवाती रहूँगी जब हम बाकी रूल स्टडी करेंगे। अब 1.3 पे जाते हैं। 1.3 के दो एग्जाम्पल्स हैं, तो मैं आपको एक करवाऊंगी, सेकंड कर लेते हैं हम, क्योंकि इसमें सॉल्यूशन भी फाइंड आउट कर रखा है इसका। देखो सबसे पहले क्या चेक करना है, हमें इस इक्वेशन को सोल्व करना है। जहाँ भी सोल्व का नाम आ जाएगा मतलब आपको क्या करना है, उसका सॉल्यूशन फाइंड आउट करना है। तो सबसे पहले ना देखो, हम ना इक्वेशन हम अपने आप करेंगे इसको, हम सिर्फ मैं स्टेटमेंट लिख रही हूँ और आपको सारा क्वेश्चन करवाऊंगी, ठीक है जी। देखो जी ये रहा क्वेश्चन। अब देखो इसकी कितनी पा-, अब च-, पहले हम एम निकालते हैं, ठीक है जी। हम सबसे पहले देखते हैं कि क्या ये एग्जैक्ट है या नहीं। अगर एग्जैक्ट आ गया तो हमारा काम खत्म है। एम क्या है, आपको साफ पता लगा होगा कि एग्जैक्ट नहीं है, फिर भी मैं आपको निकाल के दिखाती हूँ इसको।
Curly m by curly y कितना आएगा? आप तो देखो आपको चीज़ें समझ आ जानी चाहिए। वाई के विद रिस्पेक्ट टू करना एक्स कॉन्स्टेंट, वाई इसका one, curly n by curly x, इसका वाई का जीरो तो इसका माइनस थ्री एक्स स्क्वायर, ठीक है जी। इक्वल नहीं आया, equation is not exact. Curly m by curly y not equal to curly n by curly x, then equation is not exact. Then we can find its integrating factor. आपके माइंड में देखो मैंने सिर्फ आज पहला रूल करवाया तो पहले से हम करेंगे, कल दूसरा करवाऊंगी तो हम दोनों में कंपैरिजन देखेंगे। एम ये है, इसकी पावर कितनी है दो, इसकी वाई की एक, तीन, इसकी पावर कितनी है तीन, इसकी पावर कितनी है तीन, सबकी पावर क्या है सेम, तो फंक्शन कैसा है होमोजीनियस। यही रूल था, रूल भी आपका यही कहता था। रूल पहला क्या कहता था कि अगर m और n दोनों कैसे हैं, होमोजीनियस फंक्शन है x और y में, मतलब क्या है वेरिएबल की जो पावर है हर टर्म की सेम है, then equation क्या है, और इक्वेशन एग्जैक्ट नहीं है then वन बाई, तो इसका इंटीग्रेटिंग फैक्टर क्या होगा, इसका इंटीग्रेटिंग फैक्टर हो जाएगा one by m x plus में एन वाई, ये इसका क्या हो जाएगा इंटीग्रेटिंग फैक्टर। तो निकाल लेते हैं one x square y n y, sorry m के साथ एक्स को मल्टीप्लाई करना है तो ये एक्स क्यूब बन जाएगा, माई तो एन के साथ वाई को तो माइनस एक्स क्यूब वाई और ये माइनस वाई की फोर बन जाएगा, तो इससे कैंसिल, तो इसका इंटीग्रेटिंग फैक्टर कितना आ गया माइनस वन बाय वाई की फोर, ये इसका इंटीग्रेटिंग फैक्टर आ गया। देखो यहाँ तक मेरा क्वेश्चन हो गया। अब क्या करना है, इंटीग्रेटिंग फैक्टर इसका निकल गया, अब चेक करेंगे क्या, मल्टीप्लाई करेंगे फिर एग्जैक्टनेस चेक करेंगे। तो अब इसको मैं पूरी इक्वेशन को किससे मल्टीप्लाई कर देती हूँ, माइनस वन बाई फोर से। देखो मैं यही कर देती हूँ, यहाँ माइनस लग जाएगा, यहाँ वाई की फोर लग जाएगा, सेम यहाँ माइनस तो ये प्लस बन जाएगा, यहाँ वाई की फोर बन जाएगा। तो अब यहाँ से m कितना आएगा, m बचेगा माइनस एक्स का स्क्वायर वाई का क्यूब, और n कितना बचेगा, n बचेगा x की क्यूब y की फोर बाई प्लस में वन बाई वाई, ये n बचेगा। क्या निकालोगे, curly m by curly y निकालोगे। Y के बदले तो इसको ऐसे लिख सकते हो माइनस एक्स स्क्वायर वाई की माइनस थ्री, वाई के विद रिस्पेक्ट टू करोगे एक्स कॉन्स्टेंट, तो minus minus plus three y की माइनस फोर और एक्स का स्क्वायर, तो कितना बन गया थ्री एक्स स्क्वायर वाई की फोर, ठीक है जी। तो curly n by curly x निकालोगे मतलब वाई कॉन्स्टेंट, तो इसका जीरो, तो इसका थ्री एक्स स्क्वायर वाई की फोर इक्वल आ गया, इक्वेशन क्या बन गई एग्जैक्ट। एग्जैक्ट है तो सॉल्यूशन हम इसका फाइंड आउट कर सकते हैं। क्या सॉल्यूशन होता है, m d x y constant plus term in N not containing x. क्या इसमें ऐसी कोई टर्म है जो एक्स को कंटेन नहीं करती? यस, कौन सी है, वन बाई वाई। तो देखो यही चीज़ कर रखी है, ये हम इसमें से चेक कर लेते हैं। ये बन गई आपके पास equation integration m d x y constant plus term in N not containing x.
एम क्या है? दिस ये तो नहीं लोगे क्योंकि एक्स को कंटेन कर रही है, ये one by y equal to c तो इसका इंटीग्रेशन करोगे, यहाँ से आपका सॉल्यूशन आ जाएगा। ठीक है जी तो आपने आज एक रूल पढ़ा कि अगर इंटीग्रेशन अगर इक्वेशन एग्जैक्ट नहीं है और अगर लेकिन इक्वेशन कैसी है होमोजीनियस फ़ंक्शन में है तो आप उसका इंटीग्रेटिंग फैक्टर क्या लोगे one by m x plus में एन वाई होमोजीनियस है देन इसका इंटीग्रेटिंग फैक्टर क्या होता है one by m x plus n y तो आप इसके बाकी फ़र्स्ट एग्जांपल और एक्सरसाइज के क्वेश्चन ट्राई करना, कोई भी डाउट हो तो आप उसको लेक्चर में या कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। Thank you.